दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि bpsc tre3 का आंसर की पिछले दिन आ चुका है। ऐसे में सभी अभ्यर्थी अब जो बीपीएससी के द्वारा आंसर थोड़ा सा गलत लिया गया है उसका साक्ष्य ढूंढने को लेकर परेशान है। ऐसे में किस पर चैलेंज करना है, किस क्वेश्चन पर, किस पर नहीं करना है, उसको लेकर एक वीडियो हम proof के साथ अपलोड कर दिए हैं जो आपको चैनल पर मिल जाएगा या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पर जाके आप चेकआउट कर सकते हैं और आपको एक एक proof मिल जाएगा। हालांकि इस वीडियो में भी आपको कुछ क्वेश्चन दिखाएंगे जिसका proof हम आपको इसी वीडियो में दिखाएंगे। हम एक एक करके अलग-अलग वीडियो आपको प्रोवाइड करा रहे हैं जिसमें आपको proof भी मिलेगा। देख सकते हैं आपके सामने एक क्वेश्चन है जो कि निम्न में से बिहार में सबसे पुरानी नदी घाटी परियोजना कौन सी है। हालांकि इसका proof आपके पास होगा भी है ना, या आपको पता भी है कि सोन नदी इसका आंसर होगा, लेकिन बीपीएससी के द्वारा आंसर जो है वह दामोदर नदी घाटी परियोजना लिया गया है, लेकिन बिल्कुल गलत है, आपको पता है, है ना, क्योंकि दामोदर नदी घाटी जब बिहार और झारखंड एक साथ था तब हम मान सकते थे, है ना, लेकिन सोन नदी का बात करें तो बिहार में स्पेशल बता दें कि सबसे पुरानी नदी घाटी परियोजना सोन नदी है। इसके proof के लिए आपको हम बता दें, यहाँ पर देख सकते हैं कि एससीईआरटी का एक मेरे पास स्क्रीनशॉट है जिसको आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सोन नदी घाटी परियोजना, बस एक ही नहीं, हम आपको अलग-अलग भी दिखाएंगे। इसको आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, है ना, देख सकते हैं एससीईआरटी का है। एक और पेज है मेरे पास जो कि अदर बुक का है, मतलब दूसरे क्लास का, उसमें भी लिखा गया है सेम बात, है ना, और दोनों में एक ही बात लिखा गया है। देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको हम पढ़ के बता दें, सोन नदी घाटी परियोजना, यह परियोजना बिहार की सबसे पुरानी और पहली नदी घाटी परियोजना है और इसका विकास अंग्रेज सरकार ने 1874 में सिंचाई के लिए किया था। देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको बताया गया था कि बिहार का सबसे पुराना कौन है, तो बिहार का सबसे पुराना यहाँ पर सोन नदी घाटी परियोजना जो कि सबसे पुराना यहाँ पर दिख भी रहा है, यही आपके क्वेश्चन में भी पूछा गया है, आप देख भी सकते हैं सबसे पुराना पूछा जा रहा है। चलिए आपको हम एक और proof दिखाते हैं जो कि दूसरे क्लास का है, है ना, और इसमें देखिए सेवन का एनसीईआरटी है। इसमें देख सकते हैं कि बिहार में जो नदी घाटी परियोजना है, आपको सोन नदी है, गंडक है और कोसी नदी घाटी परियोजना है। यहाँ पर दामोदर का नाम भी नहीं है, हालांकि दामोदर नदी घाटी परियोजना यह भारत की सबसे पुरानी परियोजना है। हालांकि भारत का बात किया जाता तो यहाँ पर दामोदर आंसर होता, और अगर बिहार के संदर्भ में बात करते, जब बिहार झारखंड एक साथ था तब उसका आंसर होता, क्योंकि यह बीपीएससी में पहले भी क्वेश्चन पूछा गया है, है ना। जब झारखंड एक साथ ही था तो दामोदर आंसर लिया जाता था, है ना। आप घटनाचक्र उल्टा कर देख सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग वो पहले से ही था, लेकिन अभी के अकॉर्डिंग जब झारखंड से बिहार अलग हो गया है उसके अकॉर्डिंग अभी सही नहीं है। अभी आपको बता दें कि सोन नदी घाटी परियोजना होगा। सोन नदी घाटी परियोजना आप देख सकते हैं कि सबसे प्राचीन परियोजना है, प्राचीन का है या पुराना का है, बात बराबर है। आ, उसके साथ साथ आपको बता दें कि यह पहली नदी घाटी परियोजना है बिहार का, सोन नदी घाटी परियोजना। और उसके बाद बता दें कि ब्रिटिश सरकार ने, है ना, इसका जो आपको बता दें कि फसल को उगाने के लिए, अधिक उपजाऊ के लिए यह इसका विकास किया था, यह 1874 में, 1874 में किया था। बाद बाकी इधर पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप चाहे तो इसको हमारे whatsapp group से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आसानी से। चलिए इस तरह से और भी क्वेश्चन है, हम एक एक करके आपको साक्ष्य देंगे। हालांकि वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वीडियो का लिंक वहाँ पर भी हम 17 मिनट का लगभग वीडियो बनाए हैं, उसमें सारा साक्ष्य दिए हैं।